नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका Train Master जी YouTube चैनल में दोस्तों आप सभी ने मुझसे सवाल किया था कि रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाए बर्जर पेंड में तो यह token में आपके लिए लेकर आया हो और आपको इसके सारी जान करेंगा कि आप इसे update कैसे कर सकते है या आप इसमें registration कैसे कर सकते है बर्जर पेंड में तो आई यह वडियो को start कर लेते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको इदर पीछे वाली साइड में एक नमबर मिलता है बर्जर पेंड का बर्जर पेंड का नमबर है 1800 130 30 दोस्तों आपने नोट नहीं किया ओंगा तो इस नमबर को नोट कीजिए 800 1800atto 1003103 6030 6030 दोस्तो इस नंबर पर आपको बर्जर पेंड में कॉल करना है और कॉल करके आपका नाम बताना है और याद रहे हैं दोस्तो आप जिस नंबर से बर्जर पेंड को कॉल कर रहे हैं आप अगले बारी को उसी से टोकन अपडेट कर सकते हैं अगर आपने अगर इस नए नमबर से कॉल किया फिर आप दूसरे नमबर से अपडेट करोगे तो आपका दूसरा अकॉन वहाँ पर तयार हो जाएगा यानि कि बन जाएगा तो आपको जिस नंबर से आप इस token पर फोन कर रहे हैं आपको रेगुलरी उसी नंबर पर token अपडेट करने होगे दोस्तों आपको सबसे पहले आपका नाम पूचा जाएगा पर आपको पूचा जाएगा कि आप पेंटर रहे में या कोंट्रेक्टर तो आपको बताना ही मश्तपनें कि सारी में वह टाइक आपको पयासे पहलेइगे तो ही आपको burger paint की और से कोई gift या फिर पैसे मिलते हैं और ये sirf और sirf painter के लिए होता ये घर्मालक के लिए नहीं होता तो दोस्तों यह थी वीडियो आज की वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे लाइक शेर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर लेना और आपको अगर टोकन अपडेट कैसे करने उसकी वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना मैं उसकी वीडियो बनाऊंगा और अगली वीडियो बनाऊंगा मैं कि कितने लिटर पर कितने पॉइंट होते हैं इस वीडियो को लाइक शेर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना धन्यावाद